नमस्कार स्वागत है अब सभी का मैं हूँ अवंतिका और आप देख रहे हैं जेजेन न्यूज उत्रखंड के मुख्य मंत्री पुशकर सिंग धामी आज अपने दिली दौरे पर थे इस दौरान उन्होंने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी से मुलाकात की पी-म से बिलने के बाद उन्होंने केंद्रे ग्रियम मंत्री अमिच शा से भी मुलाकात की इस मुलाकात के दौरान उन्होंने प्रदेश के कई एहम मुद्दो पर चर्चा की उन्होंने ग्रिह मंत्री से कहा कि उत्रखंड से नेपाल और चीन की सीमा लगी है ऐसे में वहां के पास वाले गाउं की भौगोलिक दशा ठीक नहीं है और साथ ही आर्थिक स्थिती ठीक नहीं होने के कारण वो गाउं वीरान हो रही है ऐसे में मुख्य मंत्री ने वहां से इनर लाइन प्रतिवंद हटाय जानी की मांग की है जिससे की वहां पर्यटन के अफसर खुलेंगे और साथ ही आर्थिक गतिविधियां बढ़ने से वहां पलायन भी कम होंगे इतना ही नहीं उन्होंने केंड्रे ग्रेम मंत्री से चमोली जिले के नीती घाटी और उत्तरकाशी के निलोंग घाटी को इनर लाइन प्रतिवंद से हटाय जाने के प्रस्ताफ पर भी विचार करने को कहा है आपको बता दें कि इसके अलावा मुख्य मंत्री धामी ने कोविट की तीसरी लहर को लेकर सरकार की तैयारियों चारधाम यात्रा के साथ साथ कामड यात्रा को लेकर भी चर्चा की साथ ही उन्होंने प्रदेश में दो एर अम्बूलेंस ग्रीश्म कालीन राजधानी गैरसायन में आपदा प्रबंधन शोध संस्थान की स्थापना के साथ ही आपदा में लापता हुए व्यक्तियों को मृत घोशित किये जाने का भी अनुरोद किया है हमारे आज की इस खबर में बस इतना ही बाकी देश और दुनिया की तमाम जानकार्यों के जुड़े रहे हमारे साथ नमस्कार